Sixty fourth BPSC का फाइनल रिजल्ट अब किसी भी समय आ सकता है। जी हाँ, बिल्कुल आप सही सुन रहे हैं। चौंसठवीं BPSC का रिजल्ट, फाइनल रिजल्ट, जो कि तीन साल के एग्ज़ाम हो गए रजिस्ट्रेशन की अगर आप डेट देखेंगे तो तीन आठ दो हज़ार अट्ठारह को उसका रजिस्ट्रेशन शुरू हुआ था और आज लगभग लगभग तीन साल बाद, लेकिन फिर भी इसका फाइनल रिजल्ट कभी भी आ सकता है और ये तब भी आ सकता है कि जब आप वीडियो देख रहे हो और इसी बीच में भी रिजल्ट डिक्लेयर हो सकता है। तो आपको दिल थाम कर बैठना है कि पेपर के अनुसार सैटरडे नाइट या संडे मॉर्निंग के बीच में, जिस तरह से तिरसठवीं BPSC का रिजल्ट तीन बजे सुबह आया था, हो सकता है कि ये रिजल्ट भी उसी समय आया। देखें कितना लंबा प्रोसेस इंतजार किया, तीन साल गुजर गए, इसके बीच में न जाने कितने आंदोलन हुए, क्या हुआ है, महामारी आई, कोरोना आया गया, लोगों के विचार बदल गए, वक्त बदल गए, हालात बदल गए, जज्बात बदल गए, लेकिन फिर भी रिजल्ट आ गया। तो जो एस्पिरेंट्स जो इंटरव्यू अपना एग्ज़ाम इंटरव्यू देकर बहुत ही आस बनाकर बैठे हुए थे कि रिज़ल्ट कब आएगा, असमंजस की स्थिति में थे, अब वो जो समय सीमा है वो दूर होने वाली है और लगभग लगभग अड़तीस सौ विद्यार्थियों ने इंटरव्यू का कॉल आया था, इंटरव्यू अटेंड किए और उसमें से चौदह सौ पैंसठ विद्यार्थियों का, चौदह सौ पैंसठ अधिकारी, जिसे अगर हम कहें तो गलत नहीं होगा, चौदह सौ पैंसठ वो विद्यार्थी अब अधिकारी का रूप लेंगे और उनका सिलेक्शन होने वाला है। तो आप लोगों को इसके लिए पहले से ही बहुत बहुत शुभकामनाएं जिन स्टूडेंट्स का सिलेक्शन होने वाला है। और आप में से एक हम उम्मीद करते हैं कि जो भी विद्यार्थी जो ये सुन रहे हो उनका अवश्य ही अवश्य सिलेक्शन हो जाए, ये हमारी शुभकामनाएं हैं। ये जो सिक्सटी फिफ्थ जो BPSC का चौंसठवीं BPSC का जो मुख्य रिजल्ट है उसका जो पेपर में जिस तरह से आवेदन आया है, तो इस पर दो चीज़ें हैं। जब चौंसठवीं का जब फाइनल रिजल्ट आएगा तो पैंसठवीं मुख्य परीक्षा का भी रिजल्ट लाइन में ही है, तो वो भी बहुत जल्दी आया। तो वो भी विद्यार्थी जिन्होंने सिक्सटी फिफ्थ मेंस दे रखा है और वो इंटरव्यू कॉल होगा नहीं होगा उसके लिए असमंजस में है, तो उनके भी राह में जो एक पहला जो स्टेप है वो क्लियर हो चुका है। जैसे ही सिक्सटी फोर्थ का फाइनल रिजल्ट आएगा, सिक्सटी फिफ्थ का मेंस का रिजल्ट आने वाला है और उसके बाद ठीक और ठीक सिक्सटी सिक्स की मेंस एग्जाम्स भी करवाई जाएगी BPSC में और सिक्सटी सेवन बीपी यानी कि एग्जाम्स की लड़ी लग चुकी है। स्टूडेंट्स को जो दो वक्त का साल का समय मिला था कोविड के नाइन्टीन के समय में, उसका हमने पूरा भरपूर फ़ायदा उठाया है और उसके बाद अगर हम इसमें यूज़ करेंगे तो हमारा फ़ायदा होने वाला है। सिक्सटी सेवेंथ का भी नोटिफिकेशन आने वाला है, सी डी पी ओ का भी नोटिफिकेशन ऑलरेडी हमने आ चुका है, तो उसका काम ऑलरेडी हम शुरू कर देंगे। तो चलिए देखते हैं कि जो नोटिफिकेशन आया था सिक्सटी फोर्थ BPSC का, उसमें जो दो इम्पॉर्टेंट पद थे जिसके लिए हम लोग मुख्यतः प्रिपरेशन करते हैं BPSC की, जो डीएसपी हो गया और बिहार प्रशासनिक सेवा, ठीक है, एक में चालीस, दोनों में चालीस चालीस के आसपास अट्ठाईस और चालीस पद थे। तो हमारे तो ये उम्मीद है कि जो भी विद्यार्थी ने मन लगा कर दिया है दोनों में ही इनमें सिलेक्शन हो जाए। नहीं भी हुआ तो भी बाकी बहुत से अच्छे अच्छे लेवल नाइन के काफ़ी अच्छे पद थे इसमें।
ठीक है? और इसी तरह से आगे चलकर जब हम कट ऑफ इसका analysis करेंगे, उससे पहले हम ये बता देना चाहें कि जो अड़तीस सौ में से चौदह सौ पैंसठ विद्यार्थियों का सिलेक्शन हुआ है, कुछ हमारे मित्रों का सिलेक्शन नहीं भी हुआ होगा, लेकिन इससे आपको हार नहीं माननी। हार इसलिए नहीं माननी क्योंकि जो सिलेक्टेड विद्यार्थी हैं उससे आप कहीं कम नहीं हैं। इंटरव्यू तक पहुंचने के बाद थोड़ा बहुत ही हल्का सा जो ब्रशिंग, फाइनलाइजिंग और जो क्रीमिंग का जो कॉन्सेप्ट रहता है वो हल्का सा रह गया। तो इससे आपको कहीं हार नहीं माननी, निराश नहीं होना। बहुत से ऐसे विद्यार्थी हैं, बहुत से ऐसे अभ्यर्थी हैं जिन्होंने सिक्सटी फिफ्थ मेंस भी दे रखी होगी और जिन्होंने सिक्सटी सिक्स का पीटी भी क्लियर कर रखा है, ठीक है। तो उनको अपनी तैयारी को जारी रखना है और उन तैयारी में perfection IAS आपके साथ खड़ा रहेगा। और जिसके लिए अभी फ़िलहाल सिक्सटी सिक्स पीटी जिन लोगों का हो गया उनके लिए हम मेंस के लिए ऑनलाइन और ऑफलाइन टेस्ट सीरीज़ तो चला ही रहे हैं। ऐसे विद्यार्थी जो किसी कारण से इन टेस्ट सीरीज़ को ज्वाइन करने में असमर्थ हैं, फाइनेंशियल रूप से असमर्थ हैं या समय नहीं दे पाते हैं, तो उनके लिए हम यूट्यूब पे free videos 50 days mains planner series के फ्री वीडियोस हर रोज़ एक वीडियो एक क्वेश्चन को अपलोड कर रहे हैं, जिसमें सारे question paper one, paper two, D I, international relations, current affair, सब कुछ डेली एक एक आंसर अपलोड कर रहे हैं। खास करके उन विद्यार्थियों के लिए जो नए हैं, जिन्होंने पहली बार पीटी क्लियर किया है, जो नए हैं, उनके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। और जो लोग पहले से एग्ज़ाम दे चुके हैं उनके लिए भी ये एक कंटेंट एनरिचमेंट, क्योंकि जो फाइनल सिलेक्शन होता है वो मेंस ही दिलाता है। इंटरव्यू में तो लगभग लगभग सेम ही मार्क्स मिलते हैं अगर आपका कॉन्सेप्ट सही है, थोड़ा बहुत वो पाँच दस मार्क का ऊपर नीचे होता है, लेकिन अगर आपने मेंस में अपने झंडे गाड़ दिए तो फिर इंटरव्यू उतना मायने नहीं रखता। और मेंस को आपको एनरिच करना है तो मेंस के लिए सबसे अच्छा एनरिचमेंट होता है जितना ज़्यादा आप टेस्ट देंगे, चाहे आप कहीं भी दें, घर पर प्रैक्टिस करें, जितने ज़्यादा आंसर राइटिंग आप करेंगे, जितनी ज़्यादा आंसर राइटिंग होगी उतने ज़्यादा मार्क आप फेच करते हैं। और ये ट्रस्टेड एंड ट्रस्टेड पॉलिसी है। और इसीलिए जो विद्यार्थी किसी भी पेड टेस्ट सीरीज़ में नहीं जुड़ पाते उनके लिए हम लोग फ्री वीडियो यूट्यूब पे अवेलेबल करा रहे हैं। इसके बाद हम लोग एक अलग से करंट अफेयर के भी फ्री वीडियोस यूट्यूब पे अवेलेबल करा रहे हैं। तो इसका फ़ायदा उठाने के लिए आप हमारे क्लास में जुड़ सकते हैं, हमारे क्लास के इम्पोर्टेंट बन सकते हैं, ठीक है, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं। और अधिक जानकारी के लिए हमारे कॉन्टैक्ट नंबर्स तो दिए गए हैं। और perfection IAS का पता है किसी से छूता नहीं है, पटना में perfection IAS को ढूंढने की ज़रूरत नहीं है, आप हमारे ऑफिस में विजिट कर सकते हैं। हालांकि कोविड लॉकडाउन की वजह से कुछ नियम कानून बदल गए हैं, लेकिन उस न्यू नॉर्मल में भी हम काम कर रहे हैं, आपके लिए काम कर रहे हैं, आपकी वजह से काम कर रहे हैं और आपके साथ काम कर रहे हैं। तो जिन्होंने सिक्सटी सिक्स प्री क्लियर की है उसके साथ खड़ा है perfection IAS मेंस की तैयारी कराने के लिए। जो लोग सिक्सटी सेवन पीटी देने वाले हैं उसके लिए जो नया कोर्स बहुत जल्द लॉन्च करने वाले हैं, और जो सिक्सटी फाइव का मेंस क्लियर कर लेंगे उनके मॉक टेस्ट के लिए भी हम खड़े हैं, क्योंकि हमने सिक्सटी फोर्थ के लगभग लगभग तीन सौ से ज़्यादा एस्पिरेंट की mock training, mock interview, training, feedback बहुत ही अनुभवी फैकल्टीज़ एवं रिटायर्ड ऑफिसर्स द्वारा कराया गया है। इसके भी वीडियोस उपलब्ध हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, आप देख सकते हैं। तो हर तरह के कंप्लीट गाइडेंस, यानी इंसान को परफेक्ट अगर बनाना है, एक आपकी तैयारी को, the journey of civil service को अगर आपको परफेक्ट बनाना है तो perfection IAS में आना है। अब देख लेते हैं कि फाइनल जो कट ऑफ है वो क्या होता है। तो सिक्सटी सेकेंड हो, साठ से बासठवीं या तिरसठवीं, दोनों का लगभग लगभग कट ऑफ जो आप देख सकते हैं कि जनरल कैटेगरी के लिए जो है वो पाँच सौ इक्यानवे और पाँच सौ अट्ठासी, क्योंकि इसमें थोड़ी सी सीटें ज़्यादा थी इसलिए पाँच सौ अट्ठासी थोड़ा सा कम हुआ। और क्योंकि इस बार जो चौंसठवीं वाली एग्ज़ाम है उसमें चौदह सौ पैंसठ सीट है, यानी कि बहुत ज़्यादा सीटें हैं इन कंपैरिजन, तो ये हो सकता है कि जो हम एक अनुमान लगा सकते हैं, कट ऑफ कोई भी व्यक्ति एक अनुमान ही लगा सकता है, उससे पहले कोई भविष्यवाणी करता हो तो उसकी भविष्यवाणी पर मानने की आपको आवश्यकता नहीं है। अनुभवी टीचर्स हमारे पास है, अनुभवी टीचर्स की फैकल्टी से, हमारे खुद के एक्सपीरियंस से, बहुत सारे जिन्होंने मॉक इंटरव्यू दिया है उनके एक्सपीरियंस से ये हम पता कर सकते हैं कि एक रेंज पता कर सकते हैं। और वो जो इस वक्त का रेंज बता रहे हैं क्योंकि सीटें ज़्यादा हैं तो उस हिसाब से जो ये जो फाइनल सिलेक्शन का अनरिजर्व्ड यानी कि जनरल कैटेगरी के लिए जो रेंज बताया जा रहा है वो बताया जा रहा है पाँच सौ पैंसठ से लेकर पाँच सौ पचहत्तर तक। ठीक है, ये एक बहुत ही मिनिमम रेंज आ रहा है, इससे ऊपर नीचे भी पाँच दस मार्क हो सकते हैं, लेकिन ये पाँच सौ पैंसठ से लेकर पाँच सौ पचहत्तर तक का फाइनल मेरिट सिलेक्शन को देखा जा रहा है। और क्योंकि इस बार इंटरव्यू बोर्ड भी काफ़ी लिबरल था और क्वेश्चंस भी ऑप्शनल रिलेटेड पूछे गए थे अच्छे खासे, ऑप्शन के रिलेटेड कि आपका ऑप्शनल क्या है, आपने क्यों लिया, कंसेप्चुअल क्वेश्चन थे, लेकिन जो व्यक्ति मेंस क्लियर करके इंटरव्यू में बैठता है उसका नॉलेज अच्छी होती है, तो कोई नॉलेज का टेस्ट तो होता नहीं, वो होता है आपकी पर्सनालिटी का टेस्ट, और नॉर्मल लगभग सबको समान मार्क्स ही मिलते हैं, अनलेस कि आपने कोई बहुत बड़ी ब्लंडर मिस्टेक ना कर दिया हो। तो ये वीडियो जो है इस चीज़ को है कि कट ऑफ हम दावा तो नहीं करते ही आएगा, लेकिन जो analysis है, जो बोर्ड की मार्किंग स्टाइल है, उस मार्किंग स्टाइल को देखते हुए, क्योंकि बोर्ड इस बार लिबरल भी रहा था तो मार्किंग सबको अच्छी ही मिली होगी, तो पाँच सौ पैंसठ से पाँच सौ पचहत्तर या पाँच सौ अस्सी अगर आप मान लें तो इससे ज़्यादा हमारे अनुमान से ये नहीं जाना चाहिए। पाँच सौ अस्सी तो मैक्सिमम से मैक्सिमम होगा, यानी कि इस बार अत्यधिक लोगों का सिलेक्शन होगा। और perfection IAS से जो बच्चे सिलेक्ट हों वो ज़रूर हमें मैसेज करें, उनके लिए हम एक फेलिसिटेशन प्रोग्राम करने वाले हैं। ठीक है, तो आशा है कि जो लोग भी ये वीडियो देख रहे हैं और हर एक अभ्यर्थी जिसने मेहनत की है वो सब सिलेक्ट हो जाएं। ठीक है, अपने देश, अपने घर, अपने गांव, अपने कस्बे, अपने ज़िले, अपने क्षेत्र का नाम रोशन करें और एक सफल अधिकारी बनकर बिहार राज्य की सेवा करें। और perfection IAS उन विद्यार्थियों के लिए जिनका सिलेक्शन किसी वजह से नहीं हुआ है, एक दो मार्क्स की वजह से नहीं हुआ, सिलेक्शन नहीं हुआ, तो जो आपकी तैयारी में कमी रह गई उसके लिए हम आपके साथ खड़े हैं। और हमारा ये लक्ष्य है कि बिहार के हर एक ज़िले में perfection IAS का एक ट्रेन किया हुआ स्टूडेंट काम करे और बिहार को जो हम सबसे ऊपर, देश का सबसे अग्रणी राज्य बनाए हमारे सिविल सर्विसेज के थ्रू।
तो ये वीडियो यहीं पर मैं समाप्त करता हूँ। आपको एक बार और बेस्ट ऑफ लक, और आप अभी फिर से वेबसाइट चेक करें, हो सकता है रिजल्ट आ गया हो। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय बिहार, धन्यवाद।